एक छोटी सी फेक न्यूज पूरे देश में बड़ा बवाल बवाल खड़ा कर सकती है।
ये वीडियो सुना आपने, प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि एक फेक न्यूज सोशल मीडिया पर देश में बवाल खड़ा कर सकता है। अब प्रधानमंत्री का फेक न्यूज सुन लीजिए।
एक छोटी सी फेक न्यूज पूरे देश में बड़ा बवाल बवाल खड़ा कर सकती है।
कह रहे हैं कि भारत में सबसे पहले मेट्रो रेल चढ़ने वाले वाजपेयी थे। बिल्कुल गलत। भारत में सबसे पहले उन्नीस सौ बहत्तर में मेट्रो का उद्घाटन इंदिरा गांधी ने किया था, कोलकाता मेट्रो का। ये भी फेक न्यूज है। इससे पहले प्रधानमंत्री ने पटना में कहा था कि आ, किस तरह से बिहार के लोगों ने गंगा, ये गंगा के किनारे सिकंदर को हरा दिया। ये भी झूठ है। सिकंदर कभी सिंधु नदी पार ही नहीं कर पाए। हाँ, मौर्य वंश था, घनानंद का दौर था, सेलुकस को वहाँ आना पड़ा था। मौर्य वंशों ने सिकंदर को भारत घुसने ही नहीं दिया। प्रधानमंत्री के और भी फेक न्यूज हैं, इतने सारे फेक न्यूज है कि मतलब आप फेंकते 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 परेशान हो जाएंगे। बहुत सारी ऐतिहासिक गलती, चाहे कबीर को लेकर हो, ये तमाम ऐतिहासिक तथ्यों से गलती। 680 करोड़ लोगों ने हमें वोट किया है, नाले से गैस, तो इस तरह की चीज़ें हैं, लेकिन वो सोशल मीडिया पर नकेल कसना चाह रहे हैं। अब ये वीडियो देखिए जो सोशल मीडिया पर वायरल है, अखिलेश यादव का वीडियो है।
जानबूझ करके हमारे यादव और मुसलमानों के वोट, कोई विधानसभा ऐसी नहीं है जहां पर बीस हजार कम न कर दी हो, बीस हजार वोट न काट दी हो।
उन्होंने कहा है कि चुनाव आयोग की विश्वसनीयता खतरे में है और वोट काट दिए जाते हैं। चुनाव आयोग उनसे सबूत मांग रहा है। सारे मीडिया रिपोर्ट्स में साफ है कि उस समय एक एक बूथ पर सौ सौ लोगों के वोट लीटर वोटर लिस्ट से नाम गायब थे। ये भी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। देखिए किस तरह से दो वक, महिला वकील यूपी में, यूपी के कोर्ट में, कासगंज में आपस में उलझ गई। ये भी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है जो मेरे राइट साइड में देख रहे हैं। रायबरेली के बछवाड़ा में कैसे घूस लिया जा रहा है और सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया पर यह वीडियो वायरल है। ये शख्स कह रहा है सरेआम कि राजेंद्र पाल गौतम का गर्दन काट दिया जाए। गर्दन काटने को हमने बीप कर दिया है। आप कल्पना कर सकते हैं ये बाबा 50 लाख रुपए लाया कहाँ से। ये देखिए वीडियो, मध्य प्रदेश के झबुआ में हिंदू जागरण मंच के लोगों ने आदिवासी महिलाओं पर सुतली बम फेंका। और ये वीडियो देखिए जो सबसे ज़्यादा वायरल है, सुनिए। मैं मंत्री हूँ, विधायक हूँ, BJP का, हरियाणा का, राम रहीम से आशीर्वाद ले रहे हैं जो 20 साल सजा। ये भी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। छठ का मौसम है, देखिए गंदगी। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये दिल्ली के यमुना का है, कुछ लोग कह रहे हैं मथुरा का है। आप ही बताइए क्या। और सबसे ज़्यादा ये तस्वीर देखिए, असम में एक शर्मा जी हैं, के के शर्मा, उनके घर से उनके घर से उनचास लाख रुपए नकद मिले हैं। और ये वीडियो और ज़्यादा सोशल मीडिया पर वायरल है, जिसमें साफ-साफ सत्तर लाख के साथ एबीपी के दो लोग पकड़े गए हैं। SANJAYSINGH का आरोप है कि तैंतालीस विधायकों की खरीद होनी थी। सिसोदिया ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। तो ये तमाम बड़ी खबरें थी जो आज सोशल मीडिया पर वायरल हैं। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जोड़ दीजिए। shambhu kumar singh, national Dastak, Delhi।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।